हेलो मेरे एग्जाम वॉरियर्स, तो भैया मेरे बच्चे तो फुल्ली तैयार हैं अपने एग्जाम के लिए, लगभग तैयारी कर चुके हैं। कुछ ही एक चैप्टर है जो एकदम थोड़ा थोड़ा बचा है। samajik vigyan की तैयारी तो भैया हो गई। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं मैडम याद नहीं होता है, कैसे नहीं होता है। तो बच्चे याद करना ही क्यों, जो चीज़ें आप सुन लोगे वो याद करने की ज़रूरत पड़ेगी क्या? बस सुनो ना, सुन लोगे। गाना चलते चलते सुनते हो तो कैसे याद होता है? गाना कभी याद करते हो क्या? दो से तीन बार गाना सुन लेते हो, पूरे लाइफ टाइम याद रहेगा, है ना। बस धुन सुनने की जरूरत है, तो वैसे याद करो ना भैया कि क्वेश्चन आ जाए बस फिर उत्तर आने की देरी है, वैसा याद करो, है ना। कोई जरूरत नहीं ज्यादा दम पढ़ने के दिन भर, नहीं, स्मार्ट तरीके से पढ़ो भाई। टॉपिक्स को पहले मैं बोलती थी पहले माइंड मैप बना लो, माइंड मैप बना लोगे तो क्या है, हर चैप्टर में क्या क्या पढ़ना है, जैसे मैं बता देती थी बक्से में इस चैप्टर से ये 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 पढ़ना है, इतना पढ़ लिए, उसके बाद उस टॉपिक में क्या क्या है उसको लिख लो, उसके बाद कोई भी क्वेश्चन आएगा बनेगा ना रे भैया, तो फिर काहे को टेंशन लेते हो, याद नहीं हो रहा है, कैसे याद नहीं होगा? samajik vigyan इतने लेक्चर देने के बाद तो पक्का होगा, याद तो हो ही गया होगा, टेंशन नको भैया, हो जाएगा, ठीक है। अपना क्या है, हम लोग पूरा अध्याय खत्म कर चुके हैं, अब दो से तीन अध्याय हैं जो छोटे छोटे हैं उसी को खत्म करना है, ठीक है। तो इसी में क्या अपने हम अगले अध्याय में क्या आ गए हैं, अध्याय आठ, ठीक है। अध्याय आठ samajik vigyan के आगे हैं, जिसमें बीसवीं सदी में संचार माध्यम और लोकतंत्र में जनसहभागिता, ठीक है। इसमें दो चैप्टर है और ये एकदम फुतरू चैप्टर है, इससे एक मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, इससे छह मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, कुछ नहीं, इससे एक मार्क्स का क्वेश्चन, इससे छह मार्क्स का। वीडियो दो बार सुन लोगे पूरे चैप्टर ये तैयार हो जाएगा, ठीक है। उसको क्या है, वो तो खुद आप लोग, मैं नहीं बताऊंगी उसको, तो खुद ही बताओगे। वोट देने क्या जाते हैं तो वोट देने में क्या होगा भाई, महिलाओं के लिए क्या व्यवस्था है, चुनाव कैसे होने चाहिए, ये सब तो इस चैप्टर में हो तो, तो खुद तैयार कर लोगे। चलो फिर भी मैं पढ़ाई देती हूँ, आज कौन सा पढ़ाऊंगी, बीसवीं सदी में संचार माध्यम, ठीक है। इस, इस, इस चैप्टर से एक और छह मार्क्स से क्वेश्चन आएंगे, जिसमें से एक मार्क्स का क्या होगा यहाँ से आने वाला है और छह मार्क्स का यहाँ से आएगा, ठीक। चलो आ जाओ भाई, क्या है अध्याय ग्यारह, बीसवीं सदी में संचार माध्यम, हमारा इस चैप्टर का नाम है, जिससे हम क्या है ज्यादातर एक मार्क्स से क्वेश्चन की तैयारी करेंगे, ठीक। चलो आ जाओ। इसमें क्या है, संचार माध्यम आप पढ़ोगे। संचार क्या होता है, संप्रेषण, अपनी भावनाओं को सामने वाले तक पहुंचाना, इसके किसी भी तरीके से हो सकता है, इशारा करके, बात करके, लिख करके, ये सब माध्यम हो सकते हैं, है ना। मुद्रा माध्यम, Print Media, हमारे समाचार पत्र, इलेक्ट्रॉनिक माध्यम, हम लोग जो आजकल दिन भर मोबाइल यूज करते हैं ना, वही वाला हो गया, इंटरनेट, डिजिटल युग, मॉस मीडिया, तो ये सब बात है ना। लेकिन इस चैप्टर से ज्यादा चीजें नहीं पढ़नी है, वन लाइनर क्वेश्चन है, एमसीक्यू करोगे, खाली स्थान मिलाओ, ये दो से तीन बार पढ़ लो, पूरा चैप्टर हो जाएगा, ठीक। चलो आज डायरेक्ट हम आ जाते हैं अपने क्वेश्चंस पे। संचार क्या होता है भाई, अपने चीजों को दूसरे सामने तक पहुंचाना, वही क्या हुआ संचार। अब मैं आपको पढ़ा रही हूँ, है ना, तो मेरे को सुन रहे हो, देख रहे हो, तो ये क्या हुआ संचार, कि आपकी जो चीजें हैं मैंने आप तक पहुंचा दी, ये क्या हो गया संचार, ठीक। मुद्रित माध्यम, Print Media, तो अठारह सौ चौदह से कहां से शुरू हुई थी भाई, यूरोप से शुरू हुई थी, ठीक है।
अठारह के बाद क्या हुआ? रंगीन प्रेस निर्मित होने शुरू हो गए। अखबार की बात की जाए तो 1780 से बयानवे के बीच कलकत्ता, मद्रास, मुंबई में पत्रिकाएं छपने लगी थी, ठीक है। भारतीय भारतीय भाषा में प्रथम पत्रिका शुरुआत 1818 हुई। सन याद करो 1818, मार्शमान द्वारा बंगाल के श्रीरामपुर में बंगाली भाषा में दिग्दर्शिका नाम की पत्रिका थी। तो पहली पत्रिका कौन थी भारतीय भाषा में? दिग्दर्शिका। कब हुई थी? 1818 में, ठीक। राजा राम मोहन राय के द्वारा प्रथम फारसी साप्ताहिक पत्रिका का नाम क्या था भाई? मिरातुल उत अखबार। कब हुआ था? 1822 में, ठीक। भारत के विभिन्न प्रांतों में स्थानीय भाषाओं में पत्रिकाएं प्रकाशित होने लगी। इसमें Times of India, Statesman, the Hindu प्रमुख थे। अठारह सौ इक्यासी में लोकमान्य तिलक ने मराठी में केसरी प्रारंभ किया। क्या? किन्होंने? लोकमान्य तिलक केसरी, लोकमान्य तिलक केसरी, ठीक। चलो आगे, केसरी ये देख लो। टेलीग्राफ की शुरुआत किसने की थी भाई? तो आपको क्या याद करना है, सैंतीस सैमुअल में मार्स, मॉर्स, मार्स, मंगल से याद कर लो मार्स। मार्स कौन से? टेलीग्राफ। हम लोग वहां जा नहीं सकते तो क्या भेजेंगे? टेलीग्राफ। कहाँ? मंगल में। तो किसने? मार्स ने की थी, ठीक। आगे आ जाओ, टेलीफोन भैया जो दिन भर टुनटुनिया बजता है ना, उसके शुरुआत किसने की थी भाई? Graham Bell. अब देख लो, बेल है, घंटी बजेगी, किसकी घंटी बजेगी? फोन की घंटी बजेगी। तो किसने? इनके दिमाग की घंटी बजी तो इसने फोन चलाया, ग्राहम बेल ने 76 77 में, ठीक। रेडियो मॉर्फिक माइक्रोनी, इटली के मार्कोनी, किसने? मार्कोनी, ठीक है। तो याद कर लेना, मॉर्फी एक बहुत चलता था, है ना, कुछ मूवीज भी आई थी। तो ये क्या थे? मार्कोनी ने सर्वप्रथम अटलांटिक महासागर के पार प्रसारण करके इसकी इतिहास रचा था, ठीक है। इसका उपयोग सबसे ज्यादा कहाँ हुआ भाई? सैनिकों और जहाजों के लिए किया गया था, ठीक है। अब आ जाते हैं हम लोग डायरेक्ट क्वेश्चन, जितना भी आपने देखा उसी से उतने ही चीजों से क्या है आपके पूरे एमसीक्यूज बनेंगे, ठीक। चलो इस चैप्टर का एमसीक्यू चालू करते हैं। संप्रेषण के मूलभूत तरीके क्या है? मतलब आप अपने अपनी चीजों को सामने लोग कैसे बता सकते हो? बोलकर बता सकते हो, चित्र बनाकर बता सकते हो, इशारों करके। तो इसका आंसर क्या होगा भाई? उपयुक्त सभी, ठीक। अगर बच्चे किसी भी एमसीक्यूज में कहीं भी ना उपयुक्त सभी कभी आ रहा है ना, तो उसके सभी ऑप्शन को एक बार पढ़ने की कोशिश करना। ऐसा नहीं कि अगर हो सकता है आपको सिर्फ ये लग रहा होगा या आपको सिर्फ ये लगा, तो आप एक बार ये सोचोगे बोलना भी तो हो सकता है यार, अच्छा दो तो हो गया तो फिर क्या है, तो ये देखो ये है क्या, तो ये जहां होगा अगर आंसर नहीं पता चल रहा है ना तो इसको लगा दो, ठीक, कुछ तो मार्क्स मिल ही जाएंगे एक हाथ में, ठीक। आगे आ जाओ, सूचना और विचारों का आदान प्रदान तीव्र और आसान हुआ है, किसके बाद भाई? औद्योगिक क्रांति के बाद, है ना। औद्योगिक क्रांति से क्या नई नई टेक्नोलॉजी आई, ठीक। हरित क्रांति से तो भाई कृषि क्षेत्र बढ़ा, दूध से दूध के उत्पादन बढ़ा, ठीक। आगे भारतीय भाषा में सर्वप्रथम पत्रिका की शुरुआत कब हुई थी भाई, बताओ कब हुई थी? बंगाल 1818 में, ठीक। आगे आ जाओ, समाज की वास्तविक चित्र को प्रस्तुत करने वाली फिल्म थी भाई, बताओ। एक फिल्म देखे थे बागबान अमिताभ बच्चन की, है ना, बेटे लोग मम्मी पापा को छोड़कर चले जाते हैं, ये उसी मूवी थी, ठीक है। सामाजिक रिश्तों को शिथिल बनाने में अहम भूमिका निभा रही है। मम्मी पापा लोग दिन भर क्या देखते हैं, मम्मी लोग हमारे ये दे टेलीविजन, है ना।
सूचना प्रसारण को और तेज विश्वव्यापी बनाने में काफी महत्व किया है उपग्रह ने, क्योंकि जितने भी सूचना प्रसारण है वो सैटेलाइट्स के थ्रू चलते हैं। ठीक, आगे आ जाओ। भारत की प्रथम पत्रिका थी, बताओ, अब भी मैं पढ़ाई हूँ भैया, कौन सी थी भाई? दिग्दर्शिका। ठीक है, लोकमान्य तिलक की पत्रिका थी, कौन सी थी भाई? लोकमान्य तिलक की केसरी। ठीक, प्रिंटिंग भारत को भारत में सबसे पहले विकास करने का शुरू किया था, किसने किया था भाई? सबसे पहले आए कौन थे? पुर्तगाल, तो इन्होंने ही शुरू किया था। हमारे भारत में अंग्रेजों से पहले इन लोग आ गए थे, बदमाश लोग, और इन्हीं लोग से सब, सब चालू हुआ था। ठीक है, इन लोग आए तब अंग्रेज आए, तो ये पूरा इनकी जिम्मेदारी थी ये। चलो आगे आ जाओ। मुद्रण तकनीक सबसे पहले कहाँ विकसित हुई थी भाई? मुद्रण तकनीक सबसे पहले फ्रांस में, यूरोप में हुई थी। ठीक, समाचार पत्र, रेडियो, टेलीविजन, इंटरनेट आदि प्राप्त हुए हैं कहाँ से भाई? ये पश्चिमी देशों की देन है। ठीक, संचार माध्यमों को विकास के कारण कौन सी दूरियां कम हो रही है? कौन सी दूरियां भाई? हम आज में आपका कोई भाई अमेरिका में बैठा है उससे बात कर पा रहे हैं, आप यहाँ मैं रायपुर में मैं पढ़ा रही हूँ तो आप कहीं भी घर में बैठ के पढ़ा पा रहे हो, तो किसकी दूरी, क्या दूरियां कम हुई है भाई? भौगोलिक। आपको अच्छी पढ़ाई करने की जरूरत नहीं कि यहाँ आए, आप अपने घर में बैठ के कर सकते हो। तो Abhipsa इसीलिए क्या लाई है, घर में शिक्षा Abhipsa है ना, कि आप जैसे बच्चे हैं जो अच्छी शहर आके नहीं पढ़ सकते तो उनको आपके घर में आके पढ़ाने का काम कर रही है Abhipsa. तो यही क्या है, इसे क्या है जो हमारे संचार माध्यम से क्या दूरी हुई है, भौगोलिक दूरी दूर हुई है। ठीक, आगे आ जाओ। टेलीविजन पर देखे गए क्रिकेट मैच को क्या कहते हैं? हम लोग बोलते हैं लाइव प्रसारण, सीधा प्रसारण हो रहा है भैया, धोनी छक्का मारा हम तुरंत देख लेते हैं, है ना। आधुनिक जीवन की कल्पना किसके बिना नहीं की जा सकती भाई? अच्छे खान पान के बिना, आधुनिक वेशभूषा के बिना, भव्य भवनों के बिना। आजकल संचार और जनसंचारण, क्योंकि हमको जब सूचना मिलेगी नहीं तो हम आधुनिक जीवन कैसे जिएंगे। ठीक, भारत की सबसे बड़ी समाचार एजेंसी कौन सी है? पीटीटी। ठीक, एमसीक्यूज हो गए। चलो उस चैप्टर के और रिवाइज करने के लिए हम क्या करते हैं, खाली स्थान पे आ जाते हैं। लोकमान्य तिलक ने मराठी में कौन सी पत्रिका भाई? केसरी पत्रिका। भारतीय भाषा में प्रथम पत्रिका की शुरुआत कब हुई थी? 1818 में। भारत की पहली फिल्म दादा साहब फाल्के ने बनाई थी, इसका नाम था हरिश्चंद्र। ठीक, खालिस्तान वास्तव में विश्व के सभी कंप्यूटरों और कोनों को आपस में जोड़ने का काम करता है, कौन करता है? इंटरनेट। खालिस्तान खालिस्तान हिंदू पुरानी कथाओं पर आधारित धारावाहिक है। अभी लॉकडाउन लगा था ना, तो हम लोग सबके सब बैठ के क्या देखते थे, दोपहर को पूरा परिवार, बहुत सालों बाद क्या पूरा परिवार एक साथ बैठ के देखा, क्या क्या देखा? रामायण और महाभारत। चलो आगे आ जाओ। बिना तार के आसमान में मौजूद तरंगों के माध्यम से संदेश और आवाज पहुंचाने का काम कौन करता है? टेलीफोन।
सॉरी रेडियो, रेडियो बिना तार के, पहले तो टेलीफोन रेडियो, ये क्या आएगा? रेडियो, है ना, हम लोग रेडियो सुनते हैं ना, एंटीना लगा लगा के वो होगा, ठीक है। द्वितीय विश्व के बाद संचार की एक नई तकनीक क्या आई थी? टेलीविजन। द्वितीय विश्व में ही था जो हम लोग पूरा जो युद्ध हो रहा था उसको लोग लाइव देख पा रहे थे कई जगह का, ठीक है। खालिस्तान के जरिए तार के माध्यम से आवाज पहुंचाई जा सकती है, किसके माध्यम से भैया? टेलीफोन। चलो अगले में रंगीन प्रिंटिंग प्रेस का आरंभ कब हुआ था भाई? अठारह सौ सैंतीस के बाद, ठीक। तो यही पूरा चीजें फिर से रिवाइज हो गई। अब आ जाते हैं हम लोग सही जोड़े मिलाओ, इसको मिलाओगे पूरा चैप्टर खत्म, ठीक। जीवन शैली पर तीव्र प्रभाव किसका पड़ता है? हम लोग रोज क्या देखते हैं जिसका प्रभाव पड़ता है सबसे ज्यादा? टेलीविजन का। इसका आंसर होगा ई। प्रथम फारसी साप्ताहिक पत्रिका कौन सी थी बताओ भाई? मिराते लुत्फ अखबार, ए। देशभक्ति पर आधारित फिल्म थी, पहली फिल्म कौन सी थी? भी पूरब पश्चिम, जो दुनिया को सबको मिला देती थी, ठीक। डिजिटल क्रांति किसके साथ आई भैया? इंटरनेट के आते ही आई, ठीक। सैमुअल मोर्स ने क्या किया था भाई? टेलीग्राफ की शुरुआत कर दी थी। टेलीविजन की शुरुआत किसने की भाई? जे एल बेयर्ड ने, ठीक। चलचित्र किसने बनाया था भाई? लुमिये बंधु ने। और रेडियो कौन था भैया? मार्कोनी। हम लोग माक्रोनी मैक्रोनी खाते हैं, वही मैक्रोनी क्या था हमारा रेडियो की शुरुआत, ठीक है। तो इसको आप लोग देख लो, ये क्या है, अगर सुनोगे तो भी चीजें याद हो जाएंगी, ठीक है। जीवन शैली पर तीव्र प्रभाव कौन डाल रहा है? टेलीविजन। प्रथम फारसी साप्ताहिक अखबार कौन सा था? मिरातुल अखबार। देशभक्ति पर आधारित फिल्म कौन सी थी? पूरब पश्चिम। डिजिटल क्रांति, इंटरनेट। सैमुअल मोर्स ने क्या बनाया था? टेलीग्राफ। टेलीविजन की शुरुआत किसने की थी भाई? जे एल जे एल बेयर्ड ने। चलचित्र चलचित्र की स्टार्ट कहाँ से हुआ था भाई? लेम्यूए बंधु से। और रेडियो कौन था? मार्कोनी, ठीक। इतना हो गया। चलो कुछ क्वेश्चन इसके एक दो लाइन के हो सकता है, खुदा ना खास्ता एक आध धोखे से पूछ लिया, ठीक है, तो आप वो बना लो। टेलीविजन का आविष्कार किसने किया था? Alexander Graham Bell. Sorry, telephone का फोन, घंटी, घंटी कौन से थे भाई? बेल साहिब। किन्हीं तीन इलेक्ट्रॉनिक माध्यमों का नाम बताइए। टेलीविजन, रेडियो, टेलीफोन। आगे आ जाओ। किस बात का संदेश एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाना क्या कहलाता है? संदेश यहाँ से यहाँ तो क्या कहलाता है? संचार कहलाता है, ठीक। आगे आ जाओ। भारतीय भाषा में प्रथम पत्रिका का प्रकाशन कब, कहाँ, कौन सी भाषा में हुआ था? कहाँ कब हुआ था? अठारह सौ अठारह में। मार्शमैन द्वारा, बंगाल में, श्रीरामपुर में। पत्रिका का नाम क्या था? दिग्दर्शिका। और किसमें हुई थी? बंगाल में। बंगाल में हुआ तो बंगाली भाषा। कब हुआ? अठारह सौ अठारह। किसने किया था भाई? मार्शमान ने। कौन सी पत्रिका थी? दिग्दर्शिका, ठीक। आगे आ जाओ। अठारह सौ सैंतीस में किसकी सूचना को विद्युत तारों के माध्यम से त्वरित भेजा सकता था?
सैमुअल मोर्स ने टेलीग्राफ की खोज की थी, जिसके सूचना विद्युत तारों के माध्यमों से त्वरित भेजा जा सकता था। ठीक, आगे आ जाओ, कुछ बड़े क्वेश्चन देख लो। मुद्रित माध्यम और टीवी के संप्रेषण में क्या क्या, मतलब अखबार में और टीवी में, तो क्या है भैया, अखबार में हम सिर्फ पढ़ सकते हैं, टीवी में देख सकते हैं, है ना। टीवी में क्या है भैया, हम सुन भी सकते हैं लेकिन अखबार में सिर्फ पढ़ सकते हैं। टीवी में तुरंत अभी की घटना मिल सकती है, लेकिन अखबार में क्या है, एक दिन पुरानी घटना मिलती है। तो यही सब क्या है, इसमें अंतर होते हैं। ठीक, तो पहले देखो समानता देख लो। मुद्रा माध्यम और टीवी संप्रेषण दोनों माध्यम द्वारा समाचार और सूचनाओं का आदान प्रदान होता है, हमें सूचना मिलती है। दोनों ही माध्यम हमारे ज्ञान की वृद्धि करते हैं, वही हमें अलग विदेशों से जानते हैं, अर्थव्यवस्था से कनेक्ट करते हैं, देश में क्या चल रहा है, तो हमारी क्या ज्ञान में वृद्धि होती है। मुद्रित माध्यम भी हमारे मनोरंजन करते हैं, टीवी भी हमारा मनोरंजन करती है। अखबार में हमको क्या है, अलग अलग चीज़ों के बारे में पता चलता है, तो ये हमारे मनोरंजन का कारण ही होता है ना भाई। कुछ नहीं है तो हम लोग अखबार पढ़ लेते हैं। ठीक, समाचार पत्र और टीवी दोनों सरकार की समीक्षा और जनता की समस्याओं को उठाते हैं। बिल्कुल, जो भी देश में अर्थव्यवस्थाएं में चल रही है, जो भी प्रॉब्लम चल रही है, वो हमें समाचार हो या टीवी उसके द्वारा पता चलती है। तो ये क्या है, इनकी समानता है। अब अंतर देख लो भाई, समाचार पत्र केवल हम पढ़ सकते हैं, जबकि टीवी हम सुन सकते हैं। टीवी से अनपढ़ व्यक्ति भी लाभ उठा सकता है। समाचार पत्र की अपेक्षा टीवी मनोरंजन का बड़ा साधन है। समाचार पत्र मुद्रित माध्यम जहां हमें समाचार देर से मिलता है, वहीं टीवी से तुरंत मिल जाता है। मुद्रित माध्यम से हम घटनाओं को देख नहीं सकते, टीवी के द्वारा हम दूर घटित घटनाओं को भी देख सकते हैं। ठीक है, तो ये क्या है, इसकी समानता है और अंतर। चलो अगले प्रश्न पे आ जाओ। इलेक्ट्रॉनिक माध्यमों के कोई तीन महत्व बताइए। क्या होगा भाई इसको तो, और ये चैप्टर का बस आपको क्या है, जैसे कुछ चैप्टर होते हैं ना एनालिटिक बेस होते हैं, आपको चीजों को समझना होता है और अपने अपने शब्दों में आंसर लिखना होता है, लेकिन इस चैप्टर को याद करना होगा। तो इसको क्या करना, एक दो बार सुन लेना, पूरे चैप्टर पूरा मत पढ़ने बैठना, जितना चीजें बता दी उतना याद कर लेना, ऊपर नीचे करके चैप्टर खत्म हो जाएगा। ठीक, तो बताओ भाई इनके महत्व क्या है। इलेक्ट्रॉनिक माध्यम के द्वारा सूचनाओं का आदान प्रदान होता है, मनोरंजन के प्रमुख साधन है, ज्ञान विज्ञान शिक्षा के प्रचार प्रसार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ठीक, इतनी चीजें लिखनी है, ये चैप्टर पूरा कंप्लीट। ठीक है, तो Abhipsa क्या कर रही है भाई, Abhipsa आपको ही क्या संचार के माध्यम से पढ़ाई करवा रही है। ठीक है, Abhipsa का मेन उद्देश्य क्या है, जो छत्तीसगढ़ का बच्चा है, छत्तीसगढ़ बोर्ड का hindi medium का, उसको उतनी अच्छी शिक्षा मिल सके जो शहरों में बच्चों को मिलती है। तो Abhipsa का मेन उद्देश्य क्या है, हमारे छत्तीसगढ़ के बच्चों को आगे लेकर जाना, उनको आगे बढ़ाना। ठीक है, तो एज अ करियर काउंसलर मैं आपको हर तरीके से बताते चलूंगी। आपके दसवीं के बाद आपको हमसे छूटना नहीं है। जैसे आप दसवीं का पेपर दोगे तुरंत आप हमसे आओगे, बात करोगे कि भैया दसवीं पास कर लिया, अब क्या करना है, और आपको अपनी करियर प्लानिंग बहुत अच्छे से करनी है। ठीक है, तो करियर रिलेटेड जो भी कुछ लगता है कि प्रॉब्लम है क्या है, पेपर देने के बाद अभी नहीं सोचना है। जैसे पेपर दोगे, आ, कुछ भी सब्जेक्ट लेने से पहले दो बार सोचना, गणित लोगे, विज्ञान लोगे, कॉमर्स, आर्ट, हर सब्जेक्ट अपने में अच्छा होता है, लेकिन कौन से सब्जेक्ट की क्या महत्ता है और आप कौन से सब्जेक्ट में अच्छे हो सकते हो, इसको सोचने के बाद ही लेना, ना कि मेरा फ्रेंड गणित ले रहा है तो चलो ले लेते हैं, गणित लेके कॉमर्स वाले तो पढ़ते नहीं है, आर्ट्स वाले तो पढ़ते नहीं है, नहीं, हर सब्जेक्ट एक आईएएस की तैयारी होती है वो आर्ट्स वाले सब्जेक्ट को ही होती है, लेकर होती है, ठीक है। तो कोई भी सब्जेक्ट कम या ज़्यादा नहीं होता। तो आप दसवीं के बच्चे हो, आप लोग को मैं इसलिए ये बता रही हूँ क्योंकि आप लोग को इसके आगे क्या करना है, अपने ग्यारहवीं में सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है। तो उसके लिए अभी से दिमाग में सोच के रखो, टेंशन नहीं लेना है, पेपर देना है। उसके बाद कुछ भी लगता है करियर रिलेटेड तो आप इस नंबर पर देख के कॉल करके हमसे पूछ सकते हो। Abhipsa हर के तरीके से अपने छत्तीसगढ़ के बच्चों को अच्छी शिक्षा, अच्छे स्तर पर ले जाने का प्रयास कर रही है। तो हमें आशा है कि आप हमसे इसी तरह जुड़े रहे और क्या है हमारी जो भी प्रयास है उसकी सराहना करें। तो बच्चों अपने exam ki taiyari ऐसी करते रहो और हम मिलते हैं अपने अगले वीडियो में अगले चैप्टर के साथ। तब तक बेस्ट ऑफ लक।